स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल taiyarishala पे। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि हम लोग 10 बजे ठीक पजल का एक वीडियो लेके आएंगे, ठीक है, जिसमें आपको अब पजल से डरने की जरूरत नहीं। तो अब आप पजल सीखे एक बेहतरीन कॉन्सेप्ट के साथ, एक पजल डेली आपको मैं दूंगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना कोई एक्स्ट्रा गॉसिप के। तो फटाफट आते हैं हम लोग सवालों पर। कल भी मैंने बताया था पजल, पजल क्या आया था, डोंट रिएक्ट विथ मी, यानी पजल के साथ रिएक्ट एकदम जल्दी नहीं करना है, ठीक है। जैसा ये बोल रहा है वैसा एक्चुअल में होता नहीं है। और इसको मैंने बताया था क्या, जिन लोगों ने, अगर आप लोगों ने हमारा पहला इसका वीडियो, इंट्रो वीडियो नहीं देखा है तो एक बार जाके देख लीजिए। मैंने बताया था उसमें कि कौन-कौन कैसे कैसे इसको अटेम्प्ट लेते हैं, वो क्या इसके तरीका है और कैसे इसको हम लोग सॉल्व करते हैं, ठीक है, एक ही बॉक्स में। तो चलिए अब चलते हैं, स्टार्ट करते हैं सवाल। तो देखिए मैं थोड़ा साइड हो जाता हूं। अब आपके सामने सवाल दिखाई दे रहा होगा, यहां पर आपको सवाल एक दिखाई दे रहा है। कह रहा है, देखिए क्या कह रहा है कि, कि देखिए कह रहा है कि स्टडी द फॉलोइंग इंफॉर्मेशन। देखिए इस, इस बार हिंदी और इंग्लिश दोनों में रखा गया। अगर हिंदी में कुछ गलतियां हो जाए तो माफ कीजिएगा, इसको ट्रांसलेट किया गया है, मुझे हिंदी टाइपिंग नहीं आती है। तो कह रहा है कि आ, कितने, तो निम्नलिखित जानकारी को ध्यानपूर्वक अध्ययन कीजिए। और क्या कह रहा है, सात व्यक्ति के बारे में कह रहा है, K R P L T M और बी, ठीक है। और कह रहा है संडे से लेकर मंडे से लेकर संडे के बीच तक मीटिंग होती है, ठीक है। तो व्यक्ति कौन कौन है, K R P T L M और बी। और कहाँ है, अलग अलग कंपनी कौन कौन सी है, तो एस बी आई है, देख सकते हैं आप, बी ओ बी है, Bank ऑफ बड़ौदा है, आई डी बी आई है, आई सी आई सी आई है, RBI है और ये आई डी एफ सी और ये B O M, Bank of Maharashtra. लेकिन जरूरी नहीं कि इसी क्रम में हो, ठीक है, ये जरूरी नहीं है कि इसी क्रम में हो, तो ऐसा दिया गया है। आप अगर यहां सबसे पहले पजल सॉल्व करने का एक ये भी मेथड है कि आप पजल को पहले 30 सेकंड 40 सेकंड तक आराम से पढ़ लीजिए। तो आप देख रहे हो कि आप भी पढ़ रहे हो, सवाल आपके सामने है। तो कह रहा है कि पी बैठक में ना तो पहले और ना तो अंतिम दिन, यानी P attends attend meetings neither on first nor on last day. There are 3 person attend the meeting between P and the one who work in SBI, ठीक है। More than 3 person attend the meeting between the one who work in SBI and the one who work in IDFC. Number of person attend the meeting before M is one of one more than R, no, uh, one, so sorry, one More than the number of person attend the meeting after R, यानी कहने का मतलब यह है कि एम से पहले बैठक में भाग लेने वाले व्यक्तियों की संख्या आर के बाद बैठक में भाग लेने वाले व्यक्तियों की संख्या से अधिक है। ठीक है, यानी जो एम जो होगा वो आर से अधिक होगा। चलिए आगे चल रहे हैं, तो कह रहा है इधर देख रहे हैं तो मोर देन, अब यहां चल रहे हैं R neither work in IDFC nor work in SBI, यानी कह रहा है कि आर ना तो वर्क काम इसमें करता है, ना तो आईडीएफसी में काम करता है, ना तो एसबीआई में काम करता है। M attends the meeting before R, M क्या करता है, आर से पहले मीटिंग अटेंड करता है, और क्या, तो एम जो है अधिक है आर से। More than two person attend the meeting between B and the one who work in BOMB, यानी कह रहा है कि एम आर से पहले बैठक में भाग लेता है, बी और बी ओ एम यानी Bank ऑफ महाराष्ट्र में काम करने वाले के बीच दो से अधिक व्यक्ति भाग बैठक में लेते हैं। ठीक है, आगे चल रहे हैं, L R does L work in BOB, L जो है किसमें काम करता है, देखिए यहां पे थोड़ा हिंदी में गड़बड़ हो गया है तो आप इसको देख लेंगे। B and the one who B attend the meeting before P. ठीक है, आगे चलते हैं, आगे देख रहे हैं तो L work in BOB, less than two person attend the meeting between L and T, only one person attend the meeting between T and the one who work in IDIBI. IDBI यानी कहने का मतलब है कि एल और टी के बीच बैठक में भाग लेने वाले, भाग लेने वाले व्यक्ति, एक व्यक्ति टी और आईडीबीआई के बीच में भाग लेता है। अब लास्ट क्या कह रहा है, K does not attend the meeting on the last day, के अंतिम दिन बैठक में शामिल नहीं होता है। T does not work in RBI, यानी टी जो है आरबीआई में काम नहीं करता है। तो केवल आप यहां देख लीजिएगा कि यहां पर कह रहा है कि P B attend the meeting before P, तो बी जो है काम करने से पहले बी में भाग लेता है, यानी कि पी को यहां पर आप अगर चेंज कर दोगे तो हो जाएगा सारा, केवल यहां पे थोड़ा सा पॉइंट एक पी के जगह बी हो गया है। बाकी आप आपके बेहतरी के लिए हम लोग इंग्लिश और हिंदी दोनों में सवाल लेके आए हैं। तो हमने पजल पढ़ लिया, तो अब चलते हैं इसको सॉल्व करते हैं। तरीका क्या है, सॉल्व करने के बाद इसके पांच सवाल बनाएंगे। तो चलिए एक बार हमें फिर से यहां सवाल पढ़ना है, तो आपको पता है, तो एक हम लोग कॉलम बना लेते हैं। कॉलम क्या कर लेते हैं तो देख लीजिए, जब कभी ये डे बेस्ड पजल है, यानी कि डे मंथ ईयर, यानी कौन सा है, तो जब कभी आपको दिखे डे, तो इसमें आप डे को कांस्टेंट कर दीजिए। कांस्टेंट कहने का मतलब कि ये स्थिर हो जाएगा। आप आराम से Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday लिख लें। अब देखिए पी से हो गया यहां पर पर्सन और ये एम से हो गया मीटिंग, ठीक है। तो अब जो जो पर्सन यहां, तो हम क्या कर सकते हैं कि पर्सन और मीटिंग को अलग अलग, यानी कि वेरिएबल ले सकते हैं, यानी ऊपर नीचे कर सकते हैं, इसको कहीं भी बैठा सकते हैं पॉसिबिलिटी के या फिर क्लू के अकॉर्डिंग। लेकिन जब कभी डे डे बेस्ड पजल रहे तो आप डे को कांस्टेंट कर दीजिए, ये आराम से हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग यहां पर एक क्लू कर लेते हैं। तो सबसे पहले इसको हम लोग क्लीन कर लेते हैं ताकि चीजें आपको आराम से समझ में आ जाए। चलिए हमने इसको क्लीन कर लिया। अब आप ध्यान से देखना कि केवल एक बॉक्स में, कितने बॉक्स में, तो एक बॉक्स में हम इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। केवल आप देख, ध्यान देखते रहना, ठीक है। चलिए तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि सबसे पहले हमें क्लू पे ध्यान देना है कि क्लू कैसे कैसे चल रहा है और क्या इसकी क्या है। तो चलिए, तो सबसे पहले अगर हम आप देखेंगे तो हिंदी में पीछे दिया गया, आप आराम से देख सकते हैं, इसका पीडीएफ भी आपको मिल जाएगा, कल भी पीडीएफ मिल चुका है। तो कह रहा पी अटेंड, यानी कि यहां से अगर देखेंगे P attend the meeting neither on first nor last day. देखिए इसका कहने का मतलब, हमने इसको वन पॉइंट कर लिया, पहला क्लू। कहने का मतलब ये है ना, समझिएगा बात को, कि P attend attend meeting neither first और नॉट लास्ट, यानी पी जो है ना तो फर्स्ट को अटेंड किया है और ना तो लास्ट को अटेंड किया है। आप ऐसे कर सकते हो, यानी पी ना तो मंडे को होगा ना तो संडे को होगा। और मैंने आपको बताया कि जैसा ये पजल बोल रहा है वैसा एक्चुअल में होता नहीं है। तो ना तो ये मंडे को है और ना ये संडे को, कहने का मतलब इसका ये है। अब आगे चल रहे हैं तो देयर सॉरी थ्री पर्सन, कितने person, three person attend the meeting between P and the one who work in SBI. चलिए ये इसको हमने यहां पे कर दिया। तो आप देखोगे कि ये पी से रिलेटेड है। तो मैंने आपको क्या बताया था कि एक जो एक दूसरे से रिलेटेड है पहले उसको कलेक्ट कर लेते हैं। तो ये ये पहला में ही इसको हम रख लेते हैं, ये पहला क्लू में ही रख लेते हैं। क्यों? क्योंकि यहां पी की बात कही थी और यहां भी पी की बात कह रहा है। तो कह क्या रहा है कि पी और एसबीआई, तो यह इसका दो पॉसिबिलिटी हो सकता है। देखिए कैसे, तो हो सकता है कि एसबीआई ऊपर हो और एक दो तीन और पी नीचे हो। लेकिन समझिएगा आप इसको कैसे पढ़ते हो, तो इसको आप पढ़ते हो तीन, और ये पजल बोल रहा है, लेकिन इसको तीन नहीं पढ़ना है मेरे बच्चों, इसको पढ़ना कितना है, तो देखिए ये भी तो बैठेगा और ये भी बैठेगा, तो कितना हो जाएगा ये पांच, कितने हो गए, इसको आप पांच पढ़ो। इसका एक ये भी तरीका है, इसको पढ़ना कितना है, पांच पढ़ना है। अब आप देखोगे तो P यहां होगा नहीं, P यहां होगा नहीं, तो वन टू थ्री फोर फाइव, देखिए वन टू थ्री फोर फाइव, यानी आराम से इसको हम P को यहां बैठा सकते हैं, क्योंकि three person attend between P and the one who work in SBI. तो सिंपल सी बात है कि अब, अब अगर हम इसको बैठाना हो तो कैसे बैठा सकते हैं, P ऊपर होगा नहीं लेकिन SBI तो हो सकता है ना, तो जब कभी आपको ऐसा दिखे कि एक के बारे में काटा गया है, किसके बारे में काटा गया है कि पी के साथ आया और एस बी, पी के बारे में बोल दिया कि यह ना तो फर्स्ट डे है ना तो लास्ट डे है, तो हम एक काम ऐसा कर सकते हैं कि हम एक काम करते हैं कि एसबीआई को यहां ले लेते हैं, क्योंकि पी नहीं होगा तो एसबीआई तो हो सकता है। अब one two three four, one two three four and five, तो ये हम ले लिए पी। अब एक काम आप ये भी कर सकते हो कि एसबीआई को आप यहां ले सकते हो, क्योंकि सर बोलोगे सर कि ऐसे कैसे आपने कर दिया, तो एसबीआई को यहां ले सकते हो और one two three four five हम पी को यहां बैठा सकते हैं। देखिए हो गया ना, वन टू थ्री, सॉरी कितने बीच में है, तीन है, तो यानी वन टू थ्री, यानी कि यहां हो सकता है, यानी कि पी यहां, तो यानी वन टू थ्री फोर फाइव, यानी यहां होगा, पी ऊपर चला गया, तो इसको हम क्या करते हैं, इसको इरेज कर देते हैं। चलिए, यानी कि पी का जो पॉसिबिलिटी बनता है यो बनता है यहां पर, कहां पर, तो यहां पर। अब आप करिए कितने, तो पांच, तो एक दो तीन चार और ये पांच। तो जब कभी आपसे ऐसा बोले कि पी यहां नहीं हो सकता है और पी यहां नहीं हो सकता है और उसके साथ कोई एक क्लू मिल जाए, तो आप ट्राई करो कि उस जहां वो काटा है उसके दूसरे वाले जो उसके साथ कनेक्ट हो रहा है उसको हम वहां बैठा के देख लेते हैं, एक हट जाएगा। तो चलिए एसबीआई यहां हो सकता है या तो एसबीआई यहां हो सकता है, पी या तो यहां होगा, पी तो यहां होगा, यानी कितने, तो पांच की बात कर रहा है। आगे चलते हैं, तो जब आगे बढ़ रहे हैं तो यहां पे एक चीज दिख रहा होगा आपको, ठीक है। अब देखिए कह रहा है कि between P and the one, तो अब यहां चलते हैं, कह रहा more than three person, more than three person attend the meeting between the one who work in SBI. देखिए तो ये हम इसको कर लेते हैं पॉइंट नंबर टू। क्या कह रहा समझिएगा बात को, हिंदी में समझिए कि कह रहा कि more than three person attend the meeting between the one who work SBI and the one who IDFC, यानी एसबीआई के ऊपर या तो कितने हो सकते हैं, तो आईडी बी सॉरी आईडीएफसी, तो आईडीएफसी, तो हम इसको कर देते हैं आईडी। तो यहां पे आप देख लो, तो हम यहां क्या कर देते हैं कि यहां हम कर देते हैं एफ और ये सी, और कितने इसके, तो मोर देन थ्री की बात कर रहा है, तो हमने इसको यहां कर लिया, यानी आईडीएफसी और कितना, तो मोर देन थ्री, तो यानी कि तीन से तो ज्यादा होगा बाबू, तो यानी कि तीन और ये चार हम लोग यहां पे कर लिया, यानी एसबीआई को लेकर एक तो बैठा लेते हैं, तो एक दो, यानी अगर एसबीआई यहां हम मानते हैं तो आईडीएफसी कहां हो जाएगा, तो तीन से ज्यादा, तो एक दो तीन तो छोड़ दो, यानी कि अब इसके नीचे, यानी कितने कह रहा है कि तीन से ज्यादा की बात कह रहा है, तो तीन से ज्यादा चार भी हो सकता है, पांच भी हो सकता है। तो हम लोग क्या करते हैं इसको एक दो तीन चार कर लेते हैं, ठीक है, तीन से ज्यादा तो यानी तीन एक चार, यानी हम लोग क्या करते हैं तो इसको हम लोग यहां पर लिख लेते हैं, ठीक है। तो हमने इसको पॉजिटिव पॉइंट में इसको लिख लिया कि अब ये देखते हैं कि आईडीएफसी, तो यहाँ एसबीआई है और यहाँ एसबीआई है, तो हो सकता है कि तीन से ज्यादा यानी कि यहां पर हो जाए या यहां हो जाए, पॉसिबिलिटी यही बनती है। देखो क्या बन रहा है कि या तो आईडीबीएफसी यहां हो जाएगा या तो यहां हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं। तो जब आगे बढ़ रहे हैं तो कह रहा है नंबर ऑफ पर्सन, आगे चल रहे हैं, number of person attend the meeting before M is more one more than the number of person attend the person meeting after R. लीजिए देखिए क्या क्या रहा है ना, समझिए बात को। कह रहा है कि अगर, समझिए बात को कि अगर आर है, ठीक है, अगर मान लीजिए, समझाऊं कैसे आपको, देखिए समझाता हूं ऐसे आपको कि मान लीजिए अगर आर यहां हम मान लेते हैं, ठीक है, तो एम जो होगा इससे एक ज्यादा हो जाएगा, यानी एम के ऊपर कितने, तो दो, यानी अगर आर यहां है इसके नीचे कोई नहीं है तो यहां पे एम कर सकते हैं और इसके ऊपर एक, यानी इसके ऊपर ज्यादा होगा किससे, एक ज्यादा आर से। अब सपोज कीजिए कि आर यहां ले लेते हैं, ठीक है, तो एम जो होगा यहां हो जाएगा, ठीक है, एम यहां हो जाएगा कितना, तो इससे एक ज्यादा, तो अगर ये दो पे है तो ये तीन पे हो जाएगा, यानी वन टू थ्री, कहने का ये मतलब है, ठीक है। इसको हम लोग क्लीन कर देते हैं, यानी कि आर से ज्यादा कौन है, तो ये बात कह रहा है एम की बात कह रहा है। चलिए तो आपको समझ में आ गया कि एम जो है वो ज्यादा है किससे, आर से। इसको हम ऐसे कर लेते हैं, इसको ऐसे, क्योंकि ज्यादा है ये कितना, तो एक ज्यादा है, इसको हमने ऐसे लिख लिया, एक यहां प्लस कर दिए, एक ज्यादा है, ठीक है। आगे बढ़ रहे हैं तो कह रहा है R is neither work in I, अब देखिए एक चीज और हमें यहां दिख रहा है, R is neither work in IDFC nor work in SBI. लीजिए आर जो है ना तो एसबीआई में काम करता है, तो हम इसको यहां लिख लेते हैं, आर जो है, सॉरी यहां तो है, आर जो है इसको हम ऐसे कर लेते हैं, आर एसबीआई में काम नहीं करता है और आईडीएफसी में काम नहीं करता है, ठीक है। तो हमने इसको काट लिया, आगे चलते हैं, ये हमारा पॉजिटिव पॉइंट है तो हमने इसको यहां पर लिख लिया है। चलिए एम अटेंड, देखिए यहां आगे M attend the meeting before R, यानी एम जो है आर से पहले, तो यानी आर से पहले एम काम यहां पे है। तो हम लोग ये कर सकते हैं कि अगर एम की बात ज्यादा कह रहा है तो हम लोग एक काम करते हैं कि मिनिमम ले लेते हैं इसको, तो यहां हम लोग कर लेते हैं कि सबसे मिनिमम क्या कर लेते हैं, तो एक काम करते हैं कि आर अगर यहां भी लेंगे तो तीन यहां लेना पड़ेगा, और हमने यहां पी ले, ले चुके हैं, यहां पर पी हमने माना है पॉसिबिलिटी के थ्रू, और पी हमने यहां भी माना है, तो पांच छह तो एक काम करते हैं कि एक पॉसिबिलिटी ये लेते हैं कि क्या करते हैं ना, एक यहां पर हम लोग आर यहां पे ले लेते हैं सपोज के लिए, और इससे एक ज्यादा क्या है एम, तो एम यहां ले लेते हैं इसके ऊपर, जितना इसके नीचे उससे एक ज्यादा कौन है ऊपर, तो एम हमने यहां ले लिया सपोज मान के चलते हैं, और आर के ऊपर है, ठीक है। तो अब हम लोग चलते हैं कि more than two person between B and the one who work B O M B. देखिए the more than two person attend the meeting between B and the one who work B O M. तो मोर देन टू पर्सन किसके किसके बीच कह रहा है, तो कह रहा है कि बी और Bank ऑफ महाराष्ट्र, कितना, तो मोर देन टू हमने यहां लिख दिया। तो मोर दो मोर देन टू का कहने का मतलब क्या हो सकता है कि तीन भी हो सकता है या चार भी हो सकता है, ठीक है, या तीन भी केवल हो सकता है। तो एक काम करते हैं कि Bank of Baroda more than two की बात कर रहा है, तो एक काम कर रहे हैं कि मोर देन टू की बात कर रहा है तो हम लोग उसका तीन ले लेते हैं। तो Bank और Bank और Bank ऑफ महाराष्ट्र और बी, तो देख लीजिए कहां पे पॉसिबिलिटी है। चलिए अभी इसको हमने यहां लिख लिया, आगे चल रहे हैं। अब देखिए कह रहा है कि बी जो है attend the meeting before P, लीजिए ये हमें पॉजिटिव पॉइंट मिल गया, यानी कह रहा है कि बी जो है पी से पहले मीटिंग किया है, किससे पहले, तो पी से पहले मीटिंग किया है। तो अगर आप यानी कि इसके नीचे तो पी बैठेगा नहीं, क्यों, क्योंकि पी यहां भी हमने माना है और पी हमने यहां भी माना है, तो इसका मतलब कि बी जब भी होगा तो ऊपर होगा, तो हम यहां बी मान लेते हैं। ये खुल के देखिए बोल रहा है। अब मोर देन टू, तो हम एक काम करते हैं कि दो से ज्यादा कर लेते हैं, यानी तीन कर लेते हैं, किसके बीच, तो बी एम, तो एक दो तीन, यानी कि हम लोग यहां कर लेते हैं ती, दो से ज्यादा यानी तीन, यानी यहां कर लेते हैं, ठीक है, बी ओ एम हमने कर लिया कि कह रहा है दो से ज्यादा कह रहा है, ठीक है, तो एक हम यहां कर लेते हैं और एक यहां कर लेते हैं, दो से ज्यादा हो सकता है तीन यहां पर हो या फिर तीन यहां पर हो। <coughs> आगे चल रहे हैं, तो अब आगे देख रहे हैं, तो अब ये वाला याद कीजिए कि आईडीएफ कहां गया, एसबीआई और कौन सा, तो एसबीआई और आई आईडीएफसी, यानी पहला वाला कहां गया, ये देखिए आईडी एसबीआई और आईडीएफसी के बीच में कितना से, तो तीन, यहां देख लीजिए, यहां मैं दिखा रहा आपका मोर देन थ्री, यानी क्लू नंबर टू देखिए यहां पर, इससे किससे, तो एसबीआई और आईडीएफसी मोर देन थ्री, तो एक काम करते हैं कि हम लोग यहाँ एसबीआई ले चुके हैं और हम लोग ले लेते हैं मोर देन थ्री, तो वन टू थ्री, ठीक है। अगर यहां भी ले लेते हैं तो ये दोनों हमने माना है, तो यहां ले लेते हैं हम लोग कि देखते हैं क्या सही होता है या गलत होता है। तो आई डी एफ सी हमने मान लिया। क्यों यहां हमने माना? क्योंकि तीन से ज्यादा है तो चार भी हो सकता है, पांच भी हो सकता है, तो हमारे पास पॉसिबिलिटी है तो हमने मान लिया, क्योंकि हमने यहां दो Bank ऑफ महाराष्ट्र और Bank ऑफ महाराष्ट्र, तो जो हमें पहले पॉसिबिलिटी है, हमने जहां जगह मिला हमने उसको बैठा दिया। अगर यहां नहीं बैठेगा तो इन दोनों में बैठा लेंगे एक। चलिए आगे चलते हैं। तो ये वाला क्लू हमने कर लिया, आगे चलते हैं, ये भी हमारा हो चुका है। अब आगे चल रहे हैं तो देख लीजिए आर के बाद हमने ये भी कर लिया कि आर के ऊपर एम है और इससे एक ज्यादा, तो आर अगर नीचे है तो एम ये दो हो गया। तो आगे चल रहे हैं तो देख रहे हैं कि अब यहां से पढ़ लेते हैं। देखिए R does not work in BOM, यानी जो आर है जो बीओएम में वर्क नहीं करता है, तो यानी आर जो एक और Bank में नहीं काम करेगा। तो देखिए बीओएम, तो ये पहले से किस Bank में, तो एसबीआई और आईडीएफसी में काम नहीं करता, अब ये एक और Bank तो बीओएम में काम नहीं करेगा। तो इसका मतलब कि आर जो है एसबीआई हमने यहां बैठाया है वो लगभग सही है, क्योंकि ना तो ये एस, ना तो ये Bank ऑफ महाराष्ट्र में है, ना तो एसबीआई में है, तो ना तो यानी इसको हम लोग क्या करते हैं कि आर को हम लोग यहां से एसबीआई को हटा देते हैं। क्यों? क्योंकि हमने एसबीआई में ये होगा नहीं और एसबीआई को हमने यहां माना है और इसके बीच की बात कर रहे हैं। और आर के आर यहां पर क्यों होगा? क्योंकि आर जो है आर के ऊपर एम है और आर से एक ज्यादा, तो हमने यहां मान लिया। तो चलिए आगे चलते हैं। अब यहां पर आप देखोगे तो आगे चल रहे हैं तो हमने यहां पर क्या कर दिया, तो ना तो यहां पर Bank ऑफ एसबीआई होगा, ना तो आईडी आईडीएफसी होगा, और यानी कि हमारा एक चीज क्लियर हो गया कि एसबीआई यहां होगा नहीं, तो एसबीआई का दो प्लेस था, यहां और यहां, तो एसबीआई यहां पर। अब इसके बीच तो पहला लाइन पढ़िए, तो P attends in there are three person, तो यानी कि एसबीआई और पी, तो आप यहां से पी हटा दीजिए, यानी कि पी यहां से हट जाएगा। तो अगर पी यहां से हटा देते हैं तो ये हमने इसको हटा दिया। चलिए पी को हटा दिया, क्यों हटा दिया तो मैं बता देता हूं आपको। आप अगर सेकेंड लाइन पढ़िएगा तो उसमें साफ साफ लिखा है कि देखिए यहां पर कि three person attend P and the SBI, तो हमने एसबीआई यहां होगा नहीं क्योंकि हमने दो पॉसिबिलिटी लिया था, एसबीआई यहां लिया था, एसबीआई यहां लिया था, तो एसबीआई यहां से हट गया, तो एसबीआई अगर यहां होगा, यहां होगा एसबीआई, तो यानी कि एक दो तीन, यानी बी यहां हो जाएगा। ठीक है, अब आगे चलते हैं, तो ये हमारा हो गया। अब आगे देख रहे हैं तो एक लाइन यहां दिख रहा होगा L work in BOB, L जो है बीओबी में काम करता है, तो इसको हम देख लीजिए कहां बैठने का पूरा पॉसिबिलिटी है। तो देखिए एम यहां बैठ गया जो पूरा खाली है, तो एक केवल यही दिख रहा है कि एल जो है बी ओ बी। अब आप बोलोगे सर कि डायरेक्ट आपने यहां क्यों बैठा दिया, तो आप देखो कि कभी भी आप नेगेटिव ज्यादा मत लेना, क्योंकि एल के साथ बी ओ बी यानी ये दोनों कॉलम खाली है और यहां बैठा नहीं सकते हो क्योंकि यहां पर बी ओ एम बैठा हुआ है, यहां पर बैठा नहीं सकते हैं, तो एल और बी ओ यानी यही एक जगह खाली, तो हमने इसको यहां बैठा दिया। अब ये सही है या गलत, ये आगे पर चलता है। चलिए हो गया, ये हमने पढ़ लिया यह पॉइंट, आगे चलते हैं। Less than two person between attend the meeting between L and T. लीजिए देखिए ये क्या बोल रहा है, मैंने क्या बोला कि पजल जैसा बोलता है वैसा होता नहीं है। तो यानी ये कहना क्या चाह रहा है ना कि टी और एल साथ में बैठे हैं, सिंपल सा बात है, क्योंकि सीधा एल क्या कह रहा है कि टू पर्सन यानी कि दो से अधिक नहीं है, तो इसका मतलब एक ही ना हो जाएगा, ये दो से कम है, तो दो से कम मतलब क्या, एक, यानी एक कहने का मतलब एक दोनों के पड़ोसी है, तो अगर एल यहाँ है तो एम यहाँ बैठा हुआ है तो टी यहाँ बैठ जाएगा, सिंपल मतलब। देखिए मैं हमेशा बोलता हूं कि जल्दी रिएक्ट नहीं करना है। चलिए आगे चलते हैं। Only one person attend the meeting between T and the one who work in IDBI। लीजिए तो T और IDBI के बीच, तो नीचे तो होगा नहीं क्योंकि HDFC हमने मान रखा है, तो यहां पर प्लेस खाली है, तो हम यहां कर लेते हैं I D B I। लीजिए यानी SBI clear, IDBI, bank of Bank of Baroda, चलिए ये दोनों में कंफ्यूजन है लेकिन टी यहां कंफर्म है। तो अब हम लोग देख लेते हैं कि बी हो गया, एम हो गया, एल हो गया, टी हो गया, पी हो गया, तो खाली कौन सा बच रहा है, तो बच रहा है के। लीजिए यानी हमारा अभी तक माना गया सारा सही था। आगे चलते हैं। अब एक बात बताइए मुझे कि यहां कौन कौन सा Bank काम नहीं करेगा, तो आप यहां देखो SBI होगा नहीं तो SBI तो बैठ चुका है, IDFC होगा नहीं तो यहां भी बैठ चुका है, Bank ऑफ महाराष्ट्र होगा नहीं तो कौन सा Bank बच गया, तो इसका मतलब एक यहां पे हम लोग अगर चाहें तो RBI बचा हुआ है, तो हम इसको RBI बैठा सकते हैं क्योंकि और कोई है नहीं। अब आप देख लो कि, कि या तो BOM यहां होगा या तो BOM यहां होगा, यानी Bank ऑफ महाराष्ट्र। तो चलिए देखते हैं, अब आप थोड़ा आगे बढ़ते हैं। के डज नॉट, देखिए यहां पे दिखा हुआ है K does not attend the meeting last day. लीजिए यानी कह दिया कि के जो है यानी कि लास्ट डे में काम नहीं करता है, तो यानी के हमारा सैटरडे को गया, यानी लास्ट डे तो है नहीं, कंडीशन फुलफिल है। T does not work in RBI, तो टी RBI में काम नहीं करता है, ठीक है। तो जब टी RBI में काम नहीं करता है तो इसका मतलब कि ये दो से ज्यादा की बात कह रहा है। तो हम यहां पर एक काम करते हैं, तो कहां गया, इसको हम लोग एक काम करते हैं कि यहां से इसको Bank ऑफ हटा देते हैं, तो बचा कौन सा Bank, तो एक बच गया कौन सा Bank, तो एक बच गया Bank, वो है आई सी आई सी आई। लीजिए, तो देखिए SBI, IDBI, Bank of Baroda, ICICI, BOM, HDFC, RBI. लेकिन अभी हमें कंफर्म कर लेते हैं पढ़ के एक बार कि कहीं ना कहीं बीओएम के बारे में कुछ दिया हुआ था, तो देख लीजिए एक बार देख लीजिए। कह रहा है M attend the meeting before R, more than two person between B and the one who work in BOM. तो मोर देन टू पर्सन देख लीजिए, तो यहाँ पे कितना है, तो मोर देन यानी तीन है, यानी कि क्या दो से ज्यादा है, तो हमारा कंडीशन पूरा कर रहा है। ठीक है, R does not work in BOM, तो आर काम करेगा नहीं, तो आर आरबीआई में काम करेगा, टी आरबीआई में काम नहीं करेगा, तो टी आईसीआईसीआई में काम करेगा, और पी किसमें काम करेगा, तो Bank ऑफ महाराष्ट्र में काम करेगा। एल भी काम करेगा नहीं, इसका मतलब सिंपल सा बात है। ठीक है, एल के बारे में सीधा बोल दिया, L work in Bank of Baroda. चलिए अब ये हमारा हो गया। ठीक है, तो देखिए हम लोगों ने कैसे एक बॉक्स में इसको बैठा लिया। अब हम लोग चलते हैं सवाल की ओर, इसके पांच सवाल, तो आप फटाफट देखना कि इसके पांच सवाल सही है या गलत है। ठीक है, आगे चलते हैं। तो कह रहा है पहला, पहला कह रहा है, आप अगर यहां ध्यान से देखोगे तो क्या कह रहा है, कहां गया ये आपका मार्कर, ये पेन, कह रहा है which of the following combination is regarding K. तो के के बारे में क्या कह रहा है, तो आप देख लो कहां गया के, के के बारे में आप देख लो क्या कह रहा है, आईडीएफसी और सैटरडे को, किसमें, आईडीएफसी और सैटरडे। देखिए तो के कहां गया, देखिए K attend immediately before the one को आईएससी नन is to. आप कह रहा K attend meeting in Friday less than two percent between K and the one who will. देखिए तो कहां गया, आप यहां देखोगे तो आपको आंसर समझ में आ जाएगा। तो के के बारे में देख लीजिए क्या दिया है, फ्राइडे को काम किया नहीं है, तो लेस देन टू परसेंट यहाँ पे है नहीं, तो आप यहाँ पे देख लो कि सिंपल सा यहाँ पे क्या हो जाएगा, तो आप यहाँ पे आप कह सकते हो K attend the meeting on Friday गलत है, ये तो गलत है। तो देखिए पहले कौन कौन करते हैं, काम करते हैं, गलत काट लेते हैं, तो ये तो गलत है। K attend the meeting immediately before the one who work in RBI, तो आरबीआई के देखिए तुरंत बात कर रहा है, तो आरबीआई के एकदम सही है, यानी कि ये हमारा आंसर क्या हो जाएगा, आंसर नंबर सी हो जाएगा। K attend the meeting before the one who work S B, यानी ये गलत, ये गलत, ये गलत, यानी पहला का आंसर सी। चलिए अगला सवाल करते हैं। How many person attend the meeting between L and the one who work in RBI. ठीक है, एल और आरबीआई की बात कर रहा है, तो एल और आरबीआई, देखिए एल आरबीआई तो कितना वन टू थ्री, कितना, तो तीन की बात कर रहा है, तो आप यहां से आराम से आंसर कर सकते हो कितना है, थ्री, आंसर इज थ्री।
चलिए, who among the following person attend the meeting immediately before the one who work in IDBI? कह रहा है कि who among the following person meeting immediately before, यानी उसके पहले, किसके पहले, तो आईडीबीआई के पहले। तो आप देख लो पहले आईडीबीआई के पहले कौन वर्क करता है, तो आईडीबीआई के पहले कौन है, एसबीआई। तो यहाँ पे आप देख लो कौन सा है, the work the one who work in SBI, यानी आंसर क्या हो जाएगा आपका, तो आंसर हो जाएगा आपका सी, यानी C is the right answer. चलिए आगे चलते हैं अगले स्लाइड में। अब देखिए यहां पर क्या बोल रहा है, कह रहा है कि who among the following person work in ICICI। तो चलिए देखिए आईसीआईसीआई में कौन काम करता है, तो आप देख रहे हो कि आईसीआईसीआई में टी काम करता है, तो आंसर इज टी। आप फटाफट इसको क्या कर दो कि टी आंसर कर दो, तो यहां पे आपको मिल गया आंसर इज बी। कह रहा four of the following five are alike a certain way and hence the from a group, which one the following does not belong that group. तो देखिए कौन बिलोंग नहीं करता ग्रुप से, तो देखिए K I B I D B I, B जो है आईडीबीआई में, चलिए देख लीजिए बी आईडीबीआई, जबकि आप देख लीजिए कि बी किसमें काम कर, यानी ए किसके नीचे की बात कर रहा है। चलिए तो बी आईडीबीआई हो गया। आगे चल रहे हैं तो के आरबीआई, तो देखिए के आरबीआई यानी कि के ऊपर है आरबीआई नीचे, यानी कि यहां पर हो गया, हमने एक ऊपर नीचे की बात कर रहा है। आगे चलते हैं, अब आगे देख रहे हैं तो कह रहा है कि टी बी ओ एम, तो टी जो है बी ओ एम यानी बी ओ एम नीचे है और देखिए ये टी ऊपर हो गया, यानी कि ये एक हमें देख लेते हैं। और आगे कह रहे हैं कि L S B I, L S B I, तो एल देख लीजिए एस बी आई एल, यानी कि यही आपका गैप हो जाएगा, answer is L S B I, क्योंकि सबका एक उप, आ, क्या बोलता है इमीडिएट बिफोर या आफ्टर है, लेकिन केवल एस बी आई है जो ये गैप पूरा करता है, यानी कि एक से ज्यादा गैप है, ठीक है। तो answer is D, answer is B. तो देखा आपने कैसे हम लोगों ने पजल को एक ही बॉक्स में सॉल्व किया। तो स्टार्टिंग है पजल, हम लोग क्या करेंगे जीरो लेवल से हाई लेवल पजल पे जाएंगे। केवल आप रेगुलर क्लास करते रहे, एक पजल में डेली लेके आऊंगा, बाकी हमारी क्लासेस चल रही हैं। तो आप अब आप अपने पजल से डरना बंद कीजिए, ठीक है। केवल झूठ का ये रूमर है कि पजल बहुत टफ होता है। अगर आपके पास अच्छा कॉन्सेप्ट है और अगर चीजों को आप समझते हो तो ये जल्दी बन जाएगा, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले पजल में, सेम टाइम सेम चैनल पे। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।